Everyone, myself shailendra Barman, welcome to GS with shailendra. आज हम motion of the earth के बारे में स्टडी करेंगे। motion of the earth को स्टडी करने से पहले हमें कुछ बेसिक फिगर्स की जानकारी चाहिए। चलते हैं पहले फिगर की ओर। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि हमने एक अर्थ का रेप्लिका लिया है जो कि एक स्फीयर शेप में है। वैसे तो अर्थ एक जियोड फॉर्म में है, बट हमें स्टडी करना है इसलिए हम एक स्फेरिकल शेप को लेंगे। ठीक है, अर्थ के बीचों बीच एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे जिसे हम कहते हैं इक्वेटर, यानी कि भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा आप लोग कह सकते हैं। देखिए अर्थ अभी स्फीयर शेप में था, अब देखिए बीच से इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करने के बाद ये हेमिस्फीयर शेप में हो गया। ठीक है ना, टू हेमिस्फीयर शेप में हो गया। जो ऊपर वाला हेमिस्फीयर शेप है उसे हम नदर्न हेमिस्फीयर बोल देंगे। ठीक है, यानी कि उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाला जो हेमिस्फीयर शेप है उसे हम सदर्न हेमिस्फीयर कह देंगे, यानी कि दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट फिगर की ओर। ये वाले फिगर को आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये जो लाइन है इसे हम कहते हैं परपेंडिकुलर लाइन, और ये वाली लाइन इंक्लाइंड एक्सिस कहलाती है। ठीक है, इंक्लाइंड एक्सिस और परपेंडिकुलर लाइन के बीच में जो एंगल बनता है वो साढ़े तेईस डिग्री का होता है। ठीक है, यानी कि पृथ्वी अपने एक्सिस पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। ठीक है, और ये वाली लाइन को हम ऑर्बिटल प्लेन कहते हैं। ये वाली लाइन को ऑर्बिटल प्लेन और इंक्लाइंड एक्सिस के बीच में कोई भी, आ, भी कोई ना कोई एंगल बन रहा होगा, जैसे कि इन दोनों के बीच में साढ़े छाछठ डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, अब देख लीजिए एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। इंक्लाइंड एक्सिस और ऑर्बिटल प्लेन के बीच में साढ़े छाछठ डिग्री का एंगल बनता है और परपेंडिकुलर लाइन और इंक्लाइंड एक्सिस के बीच में साढ़े तेईस डिग्री का एंगल बनता है। ठीक है, और ये हमारा इक्वेटर हुआ जीरो डिग्री। चलते हैं नेक्स्ट फिगर की ओर। इस फिगर में हम देख रहे हैं कि पिछले फिगर में हमने देखा था कि अर्थ के बीचों बीच एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करते हैं जिसे हम कहते हैं इक्वेटर, जो कि होता है जीरो डिग्री पर। ऐसे ही हम नदर्न हेमिस्फीयर में एक इमेजिनरी लाइन को ड्रॉ करेंगे जिसे हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, हिंदी में कर्क रेखा।
ये साढ़े तेईस डिग्री नदर्न हेमिस्फीयर में लाइज करती है। ऐसे ही सदर्न हेमिस्फीयर में एक इमेजनरी लाइन को ड्रॉ करेंगे जिसे हम कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, मकर रेखा। यह साढ़े तेईस डिग्री सदर्न हेमिस्फीयर में लाइज करती है। ओके, अब चलते हैं हम अपने टॉपिक पर। देखिए टॉपिक क्या है, motion of the earth. तो कितने टाइप्स के मोशन है? तो टू टाइप्स के मोशन है। कौन कौन से? Rotation and revolution. Rotation क्या है? Rotation है अर्थ अपने एक्सिस पर 360 डिग्री मूव कर जा रहा है 24 आवर में। ठीक है, नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आप इस जी I F के थ्रू देख सकते हैं। ये, ये अर्थ अपने एक्सिस पर 360 डिग्री मूव कर रहा है 24 आवर में। ठीक है, इसका इफेक्ट क्या पड़ता है तो वो देख लेते हैं, इसके मूव करने से क्या इफेक्ट पड़ता है। देखिए इससे डे एंड नाइट होता है, सबसे बड़ी चीज़ जो डे एंड नाइट की घटनाएँ हैं वो अर्थ के Rotation की वजह से ही होती है। और क्या हो सकता है, तो मूवमेंट्स ऑफ द विंड्स हो सकता है, है ना, जो विंड्स मूव करती है वो अर्थ के Rotation की वजह से ही करती है। और क्या हो सकता है, Movements of ocean water, ocean water, ठीक है, वन मिनट, ओसीन वाटर, ठीक है, तो इसे हम कहते हैं Rotation of the earth. अब चलते हैं Revolution of the earth. क्या होता है Revolution of the earth? होता है कि अर्थ जो होता है सन के अराउंड, यानी कि सन के चारों ओर 365 डेज में एक चक्कर लगाता है। ठीक है, सन के अराउंड 365 डेज में एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करता है, उसे ही हम रिवॉल्यूशन कहते हैं। जैसे कि ये जी आई, जी I F में आप देख सकते हैं। ठीक है, इस सन के अराउंड 365 डेज में एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर रहा है। ठीक है, इसका इफेक्ट क्या हो सकता है वो देखते हैं। तो इसका इफेक्ट है सीजन चेंज, सीजन चेंज, सीजन चेंज कैसे होंगे एक फिगर के थ्रू हम समझेंगे। देखिए इस फिगर में हम देखते हैं कि अर्थ सन के अराउंड मूव करता है 365 डेज में, ठीक है। और जो, जिस पाथ में मूव करता है उसे हम क्या कहते हैं, ये वाले पाथ की बात कर रहे हैं तो हम इसे कहते हैं ऑर्बिट, ठीक है, इसे ऑर्बिट कहते हैं। अब देखिए सन अ, अर्थ अगर इस कंडीशन में है, मान लीजिए इस जगह पे लाइज करता है, अगर दिन है 21 जून तब की बात कर रहे हैं, तो देखिए सन की जो डायरेक्ट रेज है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ रही है। सन की जो डायरेक्ट रेज है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ रही है, यानी ये वाला जो जोन है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जोन, वो हीटेड जोन में कन्वर्ट हो जाएगा। हीटेड जोन में कन्वर्ट होगा तो जो नदर्न हेमिस्फीयर वाला पार्ट है वहाँ पे क्या होगा, समर सीजन आएगा, ठीक है, समर सीजन, समर सीजन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सन की जो लाइट है वो तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे डायरेक्ट चमक रही है, लेकिन सन की लाइट क्या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन साइड नहीं जाएगी? बिल्कुल जाएगी, क्योंकि सन तो इतना बड़ा है, उसकी लाइट तो सब जगह जाएगी। बट एक्चुअली यहाँ पे जो लाइट जाती है वो स्लैंट रूप से जाती है, इंटेंस रूप से नहीं, मतलब बिल्कुल तीव्र गति से नहीं जाती है, स्लैंट होके जाती है हल्का, ठीक है। अगर स्लैंट होके जाएगी तो यहाँ पे जो जोन होगा वो ठंडा क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, वहाँ पे विंटर सीजन हो जाएगा। ये हो गया विंटर सीजन, ठीक है। दिन होगा 21 जून और हम बोल देंगे इसे समर सोलिस्टिस, क्योंकि नदर्न हेमिस्फीयर में हम लाइस करते हैं, नॉर्थ ईस्ट पे हमारा भारत लाइस करता है, इसलिए हम इसे समर सोलिस्टिस बोल देंगे क्योंकि हमारे यहाँ समर का सीजन हो जाएगा, ठीक है। हिंदी में बोले तो ग्रीष्म अयनांत, ठीक है। अब देखिए एक कंडीशन और है, अर्थ 365 डेज में एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करता है सन का। अगर 365 डेज में करता है यानी 12 मंथ में करता है, इसका मतलब ये हुआ कि एवरी 3 मंथ में वो वन बाय फोर्थ यानी एक क्वार्टर कंप्लीट कर लेता होगा, है ना। तो मान लीजिए अगर जून में यहाँ है तो 3 महीने बाद यानी कि जुलाई, अगस्त और सितंबर में वापस इधर आ जाएगा, और फिर 3 महीने बाद इधर आ जाएगा और 3 महीने बाद इधर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए अर्थ यहाँ पे लाइज करता है तो चलिए इस कंडीशन को देखते हैं।
अभी एक चीज़ और देखने, देख लेते हैं इधर पे 21 जून वाले दिन में कि नदर्न हेमिस्फीयर का जो पार्ट होगा वहाँ पे जो डे होंगे वो सबसे बड़े होंगे उस दिन, ठीक है, 21 जून को। और जस्ट अपोजिट हो जाएगा सदर्न हेमिस्फीयर में जो डे होगा वो सबसे छोटा हो जाएगा। हमारे यहाँ जो नाइट होगी वो सबसे छोटी हो जाएगी 21 जून के दिन, और जो सदर्न हेमिस्फीयर का जो पार्ट है जैसे ऑस्ट्रेलिया ब्राज़ील वाले क्षेत्र, वहाँ पे नाइट जो है वो सबसे बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पे तेईस सितंबर की कंडीशन में चलते हैं। तेईस सितंबर का दिन होगा तो सन की जो डायरेक्ट रेज है वो इक्वेटर पे पड़ेगी। ये देखिए जैसे दिख रहा है स्क्रीन पर, सन की जो डायरेक्ट रेज है वो इक्वेटर पे पड़ रही है। अब देखिए सन की कुछ रेज जब, जब डायरेक्ट रेज इक्वेटर पे पड़ेगी तो कुछ रेज जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की ओर जाएगी और कुछ रेज ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की ओर जाएगी, यानी कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो जा रहा है, इसलिए हम इसे कहते हैं इक्विनॉक्स, हिंदी में बोले तो विषुव, ठीक है। अब इक्वल पड़ रहा है तो डे एंड नाइट भी इक्वल हो जाएंगे। तेईस सितंबर के दिन डे और नाइट भी इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन सीजन चेंज होगा। क्या चेंज होगा कि नदर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन हो जाएगा। ऑटम कहें तो शरद ऋतु, यानी कि बारिश वाला सीजन हो जाएगा। और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो जाएगा, स्प्रिंग सीजन हो जाएगा। स्प्रिंग सीजन यानी कि बसंत ऋतु, ठीक है। ये ये कंडीशन होगी। अब तीन महीने बाद अर्थ वापस से इधर लाइज करेगा, ठीक है, इस साइड लाइज करेगा। जब देखिए सन की जो डायरेक्ट रेज है वो कहाँ पे पड़ रही है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन में पड़ रही है, है ना। Direct light tropic of Capricorn में पड़ेगी, यानी कि स्लैंट रूप से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में पड़ेगी, है ना। और इधर अगर इंटेंस रूप से पड़ेगी यानी डायरेक्ट पड़ेगी तो ये वाला जोन जो होगा वो हीटेड जोन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे समर सीजन हो जाएगा, समर सीजन हो जाएगा। कहाँ पे, सदर्न हेमिस्फीयर में। और हमारे यहाँ विंटर सीजन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो सन की रेज है वो स्लैंट रूप से पड़ रही है, ठीक है। दिस, दिन होगा बाईस दिसंबर, ठीक है, और हमारे यहाँ विंटर सीजन पड़ेगा, इसलिए हम इसे बोल देते हैं विंटर सोलिस्टिस, क्योंकि हमारा भारत देश नॉर्थ ईस्ट पे लाइज करता है। इसे हम बोलते हैं शीत अयनांत, ठीक है। अब देखिए सदर्न हेमिस्फीयर में जो डे होगा वो बहुत बड़ा हो जाएगा, मतलब सबसे बड़ा दिन होगा सदर्न हेमिस्फीयर में 22 दिसंबर को, और जस्ट अपोजिट हो जाएगा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिन सबसे छोटा हो जाएगा, ठीक है। और सदर्न हेमिस्फीयर में रातें सबसे छोटी हो जाएंगी और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में रातें सबसे बड़ी हो जाएंगी, ठीक है। अब देखिए तीन महीने बाद वापस से अर्थ यहाँ पे लाइज करेगा, इस साइड लाइज करेगा तो आप देख सकते हैं कि सन की जो डायरेक्ट रेज है वो इक्वेटर पे चमक रही है, यानी कि वही कंडीशन हुआ जो तेईस सितंबर को हो रही थी, ठीक है। यानी कि आधी जो सन की रेज है वो किस साइड जाएगी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की ओर, और आधी जाएगी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की ओर, ठीक है। और दिन होगा 21 मार्च का। अब देखिए इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है इसलिए हम इसे भी इक्विनॉक्स कह देंगे, ठीक है। अब देखिए सन की जो डायरेक्ट रेज है वो इक्वेटर पे पड़ रही है, यानी कि डे एंड नाइट इक्वल होंगे। किस किस दिन होंगे, 21 मार्च को होंगे और 23 सितंबर को होंगे, ठीक है। सबसे बड़ा दिन जो होगा सदर्न नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो 21 जून को होगा और सबसे छोटी रातें होंगी 21 जून को। ऐसे ही सदर्न हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन जो होगा वो 22 दिसंबर को वो होगा और सबसे छोटी रातें होंगी वहाँ, ठीक है। तो अब देख रहे हैं यहाँ पे कि इक्कीस मार्च के दिन जब इक्वेटर पे डायरेक्ट चमक रही है लाइट सन की, तो दिन और रात बराबर हो जाएंगे। लेकिन सीजन कैसे चेंज होंगे कि देखिए पहले तेईस सितंबर के दिन क्या हो रहा था कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन हो रहा था, तो यहाँ पे सदर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन हो जाएगा, जस्ट अपोजिट हो जाएगा, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे देख पा रहे थे हम कि सदर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन हो रहा था, अब यहाँ पे कंडीशन चेंज हो जाएंगी। 21 मार्च को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन हो जाएगा और सदर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन हो जाएगा, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बसंत ऋतु आ जाएगी और सदर्न हेमिस्फीयर में बारिश वाला सीजन आ जाएगा, शरद ऋतु आ जाएगा, ठीक है। और वापस से यही कंडीशन होगी 21 जून वाली। तो इस तरीके से अर्थ का एक रिवॉल्यूशन होता है सन के अराउंड, जिससे सीजन चेंज होते हैं। इसे हम इस तरीके से भी याद कर सकते हैं कि जहाँ पे विंटर सीजन बीत गया हो, उसके बाद वाली जो कंडीशन होगी, उसके बाद वाली जो ऋतुएं आएंगी वो होगी बसंत ऋतु, यानी कि स्प्रिंग सीजन। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे 21 जून में सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर सीजन हो रहा था, तो जो अगली कंडीशन बनी वो सदर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन की बनी। और हमारे यहाँ 22 दिसंबर को विंटर सीजन हो रहा था, तो इसके बाद जो कंडीशन बनी वो हमारे यहाँ स्प्रिंग सीजन बनी, यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन बना, ठीक है। ये तो फिगर के थ्रू हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लिया, चलिए कुछ पीपीटी के थ्रू भी देख लेते हैं।
देखिए rotation and revolution of the earth, ठीक है। The earth has two type of the motion, दो टाइप के मोशन है, हमने पढ़ा रोटेशन एंड रिवॉल्यूशन, ठीक है। Rotation is the movement of the earth on its axis. Earth rotate on its own axis producing the twenty four hour day, twenty four hour day, okay. इसका मतलब ये हुआ कि अर्थ अपने एक्सिस पर ट्वेंटी फोर आवर में थ्री सिक्सटी डिग्री मूव कर जा रही है, ठीक है। The most important effect of the rotation of the earth is day and night. हमने इफेक्ट देखा था रोटेशन का क्या है, डे एंड नाइट है। Movement of water in the ocean है and movement of the winds है, ठीक है। अब चलते हैं रिवॉल्यूशन पर। The movement of the earth around the sun in a fixed path और ऑर्बिट इज कॉल्ड रिवॉल्यूशन। जैसे मैंने पहले भी बताया, ये सन है, इसके अराउंड मूव कर रहा है अर्थ, तो एक फिक्स्ड पाथ में ही कर रहा है, तो यही क्या कंडीशन हुई, रिवॉल्यूशन की कंडीशन हुई, ठीक है। Earth revolves around to the sun producing the 365 days. The most important effect of the revolution of the earth is seasonal change, ठीक है। जो हमने अभी कुछ देर पहले देखा कि रिवॉल्यूशन से क्या हो रहा है, सीजन चेंज हो रहे हैं, ठीक है। और देख लेते हैं basic features of the earth. The axis of the earth which is an imaginary line makes an angle of sixty-six and a half degree with its orbital plane. Earth rotates in a circular path with its axis tilted at twenty-three and a half from the vertical. मैंने पहले भी बताया कि ये वर्टिकल लाइन है, ये इंक्लाइंड एक्सिस है, ये ऑर्बिटल प्लेन है, ये दोनों के बीच में साढ़े छाछठ डिग्री का एंगल और ये दोनों के बीच में साढ़े तेईस डिग्री का एंगल, और ये इक्वेटर तो है ही, ठीक है। The earth receives light from the sun. Due to the spherical shape of the earth, only half of its get light from the sun at a time. The portion facing the sun experiences day, while the other half away from the sun experiences night. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि देखिए जैसे कि ये सन है, ठीक है, ये अर्थ है, तो देखिए सन की जो डायरेक्ट रेज है वो अर्थ पे आ रही है, ऐसे आ रही है, है ना। अब इस साइड आएगी तो ये वाला जो पोर्शन होगा, ऊपर वाला पोर्शन, यहाँ पे डे हो जाएगा। अब इसी की शैडो इस जगह पे पड़ेगी तो ये नाइट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे नाइट हो जाएगा। तो यही कंडीशन है, यही इस पैराग्राफ में बताया गया है, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you very much.